अंत्र दिर्देश, वर्धावन स्वामे के शासन में हम सभी राष्ट है, और उनकी पावन प्युष देशना हम सभे के लिए परमुप करें, अना दिकाल से हमारी आत्मा में, जोजन, जो जन्म जरा, और मुर्द्वरों भी रोग लगे, उन रोगों का उपर्शमन करने वाली, कोई परमॉष दी है, तो है, एक मात्र है, यह जन्वानी है, भव्यत्मा, यह जीवन एक गीत है, यह जीवन एक संगीत है, आप चाहो तो, आप चाहो तो आपका यह जीवन गीत बन सकता है, आप चाहो तो आपका यह जीवन संगीत बन सकता है, पर इस जीवन को गीत संगीत बनाने के लिए कुछ रीत भी तुआने पड़ेगी जीवन सब को मिला, एक मनुष्य को मिला, तिरियंच को मिला, देव नारक्य को भी मिला पर सभी मनुष्य को ये जीवन मिलने के बाद भी, जीवन को जीवन जीने की रीत नहीं पता जीवन के जीवन में प्रीत नहीं है, उनका जीवन कभी गीत संगीत नहीं बनता विरले ही जीव होते है, विरले ही जीव होते है, वे अपने जीवन को गीत संगीत में बदलते है बाकी तो ढोल धमा का भटा के तो सब के घर में फूटते हैं, नहीं फूटते किसी के सुभे, किसी के शाम, किसी के शब्दों के, तुमा किसी के बरतनों के पर विरलाही जीव, विरलाही जीव, विरलाही पुण्यात्मा जीव होता है जो अपने जीवन को गीत संगीत में बदलता है प्रतेक खणों में, प्रतेक आपदाओं में, विपदाओं में, अच्छे बुरे दिनों में भी वो अपने जीवन से, अपने आप से वो संगीत निकालना गीत बनाना जानता है जितने भी, जितने भी जितने भी गीत बने होंगे चाहे चाहे वह वरत्मान में आप जो फिल्मी धुन के जूप से सुनते हो वह बनाने वाले गीत कार से पूछ ले न, गीत, संगीत, कविता तभी बनती है, जब कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ भीतर जंकृत हो जाता है, कही ना कही भीतर कोई सुरताल छिड़ जाता है, चाहे अच्छे का छिड़ जाए, चाहे बुरे का छिड़ जाए, व्यक्ति बहुत खुश होता है तो गीत गाने के संगीत सुनने के भाव होते है कि बिलकुल दुखी हो जाए नहीं किया कभी अनवुद कभी व्यक्ति सामाने होता है तो कभी वो गीत संगीत सुनने में नहीं उलजता और थोड़ा साभी दुखी होता है लंबे समय तक दुख से बाहर नहीं होता है सोचता है कुछ नहीं मिला तो गीत संगीत ही सुन लो आज तक दूसरों के तो गीत संगीत हमने सुन लिये पर अपने जीवन को गीत और संगीत मैं क्यों नहीं कर पाए कि उन्हें जीवन में उस सुर्टाल को मिला पाए मां मिल पाया सुर्टाल घर में दो, चार, छे, दस जितने व्यक्ति थे किसी के साथ सुर्टाल मिल पाया दूसरों की छोड़ दो स्वयम के साथ कभी सुर्टाल स्वयम के भावों के साथ स्वयम के क्रियाओं के साथ कभी हम सुर्ताल मिला के उसका संगीत बना पाए नहीं बना पाए नहीं बना पाए नहीं बना पाए वो ही बरतन, वो ही सामगरी और उसी बरतनों से व्यक्ति संगीत निकालता है देखा कभी ऐसे भी संगीत और ऐसे भी वाद्ध है पानी से भरा हुआ बरतन उस भी लकडी मार मार के वो संगीत बनाता है और आप क्या-क्या मार चुके दूसरे पर नहीं दूसरे के तो सब को पता है किसने किस पर क्या मारा पर अपनी जीवन पर हमने कितनी लट चलाई क्या कुछ नहीं चला पाए तरीका होता है एक रीत होती है एक नीती होती है रीती होती है जिस जीवों के जीवन में रीती और नीती पहुँचती है वो ही अपनी जीवन को गीत संगीत बनाता है वही वही मिट्टी का बाउल जिसमें पानी था उसमें एक वेक्ती वही हलकी सी लकडी फेर लेता है वह धुन निकाल लेता है और एक उस पर वही लकडी मारता है और एक के दो टुकडे कर देता है हमारे साथ भी यही हुआ हमारे साथ भी यही हुआ जो जो हमारे साथ घटित हुआ चाहे अच्छा हुआ बुरा हुआ जो हमें लकडी मिली हम तो एक गाओ डो टुकडे है बस इतना ही हमने सीखा है अपने जीवन को संगीत बनाना सीखो जीवन से गीत निकालना सीखलो वह वीना भी होती है वह बजाने वाला कितना समझदार एक मात्र उस लोहे की चंद दो चार डोरियों से तारों से वह कितना संगीत निकालता है सुना कभी एक मात्र वह लोहे की तार ही तो थी लोहे की तार ही तो थी पर कौन से समय में कौनसी तार पकड़ना कौनसे समय में कौनसी तार छेड़ना यह कला थे क्या कभी ऐसा निर्णय हमने अपने जीवन में किया मुझे कौनसे समय में कौनसी बात करना कौनसे समय में कौनसा कार्य करना किन भावों से युक्त हो के कार्य करना ये विवेक हमने सीखा ही नहीं ये विवेक हमने सीखा ही नहीं हमने तो इतना ही जाना कि वह तो विवेक उठाओ और तार पे हाद घुमादो वह तो संगीत नहीं नहीं बज सकता नहीं बज सकता जिसको वह विवेक के तार बजाने का कौन सी कब पकड़ के कौन सी खीचने का विवेक नहीं है वह वीना के उस टारों को तोड़ देता है वीना के उन टारों को तोड़ देता है और रोता है भी लगता है मुझे तो उस दुकानदार ने ठग लिया भाना मुझे तो दुकारदार ने ठग लिया मैंने इतने पैसे देखे, इतने पैसे देखे वीना खरी दी थी, अरे वीना खरी दने से काम नहीं होता, मनुष्य बनने से, देवशास्त गुरु मिलने से काम नहीं होता, उसमें से संगीत भी निकालना पड़ेगा, कभ किसका कहा प्रयोग करना, ये विवेक, ये नीती, री पर चाहे हजारों में खरीदो, चाहे लाखों में खरीदो, चाहे करोडों में खरीदो, उसका प्रयोग करना भी तो आना पड़ेगा, यह मनुष्य परयाय मिली, यह मनुष्य का जीवन की बेश कीमती, बेश कीमती जीवन मिला, जिसकी कोई कीमत द्रव्य से टकों से नहीं च पर क्या उस जीवन से हम एकाद बार संगीत निकाल पाए? कभी अपने ही जीवन की गीत संगीत को सुनके हम अल्हादित होने का प्रयास कर पाए? नहीं है। पकड़ कर बजाने वाले के विवेक से नाना प्रकार के गीत संगीत बना देती है। नहीं सुना आप लोगों ने? जब व्यक्ति बहुत उदास होता है और ऐसा कोई संगीत बजाने लगता है तो ऐसा लगता है कि बस सुनते जाओ, सुनते जाओ, सुनते जाओ। यह परद्रव्यों से निकाले हुई ध्वन, परद्रव्यों से निकाले हुई तान, यह तो कई बार हम सुन चुके पर अपने भीतर से भी कभी निकालो ना बेश कीमती ये मनुश्य पर्याय का जीवन मिला था, विवेक मिला था, ज्यान मिला था पर क्या करे महराज हमारे पास इतना समय ही नहीं है कि हम अपने स्वेम के जीवन की बारे में समझे बाते तो सिंगे जी हर वेक्ति बहुत बड़ी-बड़ी करता है बहुत बड़ी-बड़ी करता है पर बड़ी-बड़ी बातों को बड़े-बड़े मांत्र पन्नों को पलट के रख लेना ये जीवन का निरने नहीं है जीवन का निरने नहीं है एक वेक्ति पूछने आये थे महराजी हमारे पास तत्वों का कठोर निरने है हम जानते है कि ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल सही आपके पास तत्वों का तो निरने है पर स्वेम के जीवन का निरने नहीं है कोरे कागज पे लिखे हुए प्रतिक तत्व हम जानते हैं जीव, पुद्ग, लास्रव, बंद, सम्व, पुद्रव्य सब कुछ हमने रटके रखा पर मैं एक जीव हूँ और मेरे ही, मेरे ही जीव से निकली हुई तान मेरे ही जीव से निकला हुआ गीत संगी मेरा जीवन था, मैं ये भूल चुका था क्या था जीवन? क्या था जीवन? जीवन कही बाहर से आया था किसी परमात्मा ने हमें भेट किया था नहीं था नहीं था, नहीं था जैसे उस विणा से उन वाद्य वाद्यों से वह निकाला जाता है ऐसे ही अपने जीव से, अपने जीव से, अपने आत्मा से जो एक जंकृत करने वाला नाद निकलता है उसका ही तो नाद गीत संगीत है पर कितना सुन पाए? कितना प्राप्त कर पाए? हमें ये तक बोध नहीं है, कई सारे ऐसे जीव घूम रहे कई सारे ऐसे वेक्ति घूम रहे, उनको इतना तक बोध नहीं है कि मैं एक जीव हूँ मेरे विजी इतर चाए चेतना है मैं ही उस गीत बाहर के संगीतो का आनन्द लूट रहा हूँ तो मैं भी कुछ बना सकता हूँ मैं भी कुछ बन सकता हूँ इसका विवेक ही नहीं है कब सीखेंगे कब सीखेंगे कब सीखेंगे बचपन बीद गया, पचपन बीद गया पचासी भी जाने को है पचासी भी हाथ से जाने को है छूटने को है पर क्या कर पाए क्या कर पाए, क्या कर पाए जीवन की नीती रीती नहीं सीखी जीवन जीने की कला नहीं सीखी तो ये मनुष्य पर्याय प्राप्त करना व्यर्थ है बिल्कुल बिल्कुल व्यर्थ है मांत्र मांत्र उस जीवन को मनुष्य पर्याय को हम एक गती से दूसरे गती तक ढो रहे है मनुष्य गती से तिरियन, तिरियन से बहा, मांत्र इतना ही आज तक अनंत काल से करत्या है, आगे भी, बुलो ना, वही करना है, अगर नहीं समझे, अगर नहीं सुधरे, तो विश्वास मनना, जो करत्या है, वही करना पड़ेगा, कभी तो, कभी तो, कभी तो वह भीतर की तान छेड़ लो, पर क्या करे महराज, आपने तान के दी, सो हम तान के खड़े हो गए, हम तो तान की एकई अर्थ समझते हैं, हम तो तान का एकई अर्थ समझते हैं, हम तो तानते गए, तानते गए, अपने आपको, दुनिया को, समा रूपी तान की बात है क्या करें व्यक्ति तान तान कर तान तान कर तानना नहीं जानते रामजी तानना नहीं जानते तानना हम जानते है पर तानना नहीं जानते तान तान कर दूसरे को तान तान कर दूसरे के काम में तान तान कर पता नहीं, पता नहीं, हम अपने जीवन की तान भूल गया है हमें अपने जीवन की उस वीना के भाती तान बजानी सीखनी थी पर क्या करें, कशायों की क्रोध, अहिंकार, मान, माया पता नहीं कितने कितने कशायों की तान प्रती दिन हम छेड़ते रहे वो भी दूसरों के कानों तक जाके पर हम अपनी जीवन की तान नहीं सुधर पाए समाल नहीं पाए नहीं तानते ना नहीं मानते ना मन नहीं जानते ना जानते तो बहुत है महराजी जानते तो बहुत है जानते तो बहुत है आपको भी जना दू, इतने ग्यान, इतना जानकारी, इतना ग्यान हमारे पास है, पर जो जानते हैं, क्या उतना हम मानते हैं, नहीं मान पा रहे हैं, जो जान रहे हैं, वो मान नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हमने तानना सीखा है, मानना, नहीं सीखा है, मान बोलो, नहीं मानते ह आप तो नहीं बोलना पड़ेगी अगर उनकी मानते होते हम अपनी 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 तानते रहे अपनी अपनी तानते रहे और जहां जहां हमने ताने वहाँ वहाँ हमने अपने जीवन की तान छोड़ दी एक दुन निकालनी थी एक तान निकालनी थी अपने भीतर से कि मैं ये कार्य कर रहा हूँ मैं ये कार्य कर रहा हूँ मैं क्यों कैसे कर रहा हूँ ये भीतर से गदगद भावों के साथ हमें भीतर से आवाज आने चाहिए थी हाँ, तो ये कर रहा है, सही कर रहा है कर ली, कर ली कई-कई घंटों घंटों भगवान के सामने बैठ कर मा पूजा की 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 नहीं कई घंटों, कई घंटों हमने भगवान के सामने बैठ कर पूझा करते करते कभी कभी भीतर की are छिड़ पाए नहीं क्रियाय तो खूब की खूब हमने क्रियाय की पर उस क्रियाओं के पीछे के भाउन को रहे है को चर्मजल नहीं पाए इसलिए भीतर की वतान भीतर का वगीत संघीत सुनाई नहीं दिया दिया क्या? कितने गंटे पूजा की? मा गनित करो ना? आप करलो गनित, आप तो भहुत होचयार है गनित करने में, आज तक के 20, 25, 40, 50, वर्श की उम्र में जितने साल पूजा की उन सालों में से, दिन और दिन में से घंटे गुना करके गंट निकालो तो कितने घंटे पूजा की, आपके उम्र से कई अधिक, कई अधिक घंटे आपने पूजा कर ली, पर क्या फ़ल मिला? क्या फ़ल मिला? क्या उस कारे की पीछे हम अपने जीवन को, अपने जीवन के रहसे को, गीत को, संगीत को समझ पाए? नहीं, नहीं समझ पाए, यह अद्भुत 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 रहसे भरा हुआ यह जीवन था, पर क्या करें इतना रहसे हमारे पास समझने का समय कहा है, रहसे समझते हैं न हमाराजी, हम भी रहसे समझते हैं, पर किसके, पड़ो सी के, दूसरों के, अपने र भीतर से जंकृत होके समझना होगा कभी ऐसे भाव ही नहीं हुए हुए क्या घंटों पूजा करने के बाद भी ऐसे भाव हमारे नहीं हुए कि पूजा से उठते हुए हमें ऐसे लगे कि बस यही बैठा रहा हूं हमें तो घड़ी सामने रखती है हEm भगवान को कम देखते और घड़ी को ज़दा देखते अभी एक पूजा अभी आधी पूजा अभी एक करगे बचा अभी माला बची अभी हो गई पूजा हाँ ऐसा ही है ऐसा ही है बिल्कुल ऐसा ही है मंदिर में वेदी पर कितने भगवान हैं कितनी प्रतिमाय हैं कौन से भगवान का है ये कम पता होगा पर कौन से दिवाल पर कौन से रंकी घड़ी लगी है ये सब को पता है हाँ यसा ही है अपने आपको जाक जाक लो अपने आपको जाक के देख लो उसरों को नहीं, अपने जीवन में जाको आज तक, आज तक हम यही, यही, यही करते रहे इसलिए जो जीवन से गीत संगित बनना था, वो नहीं बन पाया आरे जीवन की छोड़ो, पूजा में कितना गीत संगित बन पाया नहीं बन पाया मंदिर के टेबल तोड़ देना बरतन फोड़ देना इसका मतलब संगीत नहीं है भक्ती नहीं है